Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 29 अक्टूबर तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। सेशन की शुरुआत हमेशा की तरह क्वेश्चन ऑफ the day से करते हैं। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। पूछ रहे हैं कि संजीव खन्ना भारत के कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश होंगे। Sanjiv Khanna will be the dash chief justice of India. Option है 49th, 50th, 51st या फिर 52nd। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह के क्वेश्चंस यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। current affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। At which tournament did Indian grand master Arjun Erigaisi crossed 2800 Elo rating? भारतीय ग्रैंड मास्टर अर्जुन एरिगैसी ने किस टूर्नामेंट में 2800 एलो रेटिंग को पार किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है, यूरोपियन चेस क्लब कप। आपको जानना चाहिए Indian grand master Arjun Erigaisi जो कि वारंगल तेलंगाना से आते हैं, इन्होंने 2800 एलो रेटिंग मार्क को क्रॉस कर लिया है और ये कीर्तिमान इन्होंने हासिल किया है यूरोपियन चेस क्लब कप जो कि सर्बिया में खेला गया। आपको बता दें इन्होंने इस टूर्नामेंट में जैसे ही Russian grand master Dmitry Andreikin को हराया, उसी के साथ इनकी ये 2800 एलो रेटिंग भी क्रॉस हो गई। इस विक्ट्री के साथ ये वर्ल्ड रैंकिंग में तीसरे पायदान पर पहुंच चुके हैं और विश्वनाथ आनंद के बाद ये केवल दूसरे भारतीय हैं जिन्होंने 2800 एलो रेटिंग को क्रॉस किया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए सेकंड यंगेस्ट प्लेयर हैं जो 2800 के क्लब में पहुंचे हैं। इनसे जो पहले जो यंगेस्ट हैं वो है फिरोज़ा, 18 ईयर ओल्ड। 2800 रेटिंग क्लब एक इल्यूजिव क्लब होता है चेस में। इस तरह से आप देख सकते हैं, जैसे क्रिकेट में 10,000 रन कोई स्कोर कर लेता है, उसी तरह से आप यहाँ पर कह सकते हैं केवल 16 मैन इंक्लूडिंग अर्जुन इसमें एंटर हो चुके हैं। एक्चुअली अर्जुन के आने से पहले 14 लोग थे, फिर अर्जुन आए 15वें और एक और आए हैं 16। ठीक है, तो अर्जुन 15वें प्लेयर हैं जो इस 2800 क्लब में आए हैं। 1970 में जो फाइड है, जो कि ग्लोबल गवर्निंग बॉडी है चेस की, इन्होंने इस रेटिंग सिस्टम को एडॉप्ट किया था। आपको जानना चाहिए केवल 5 ही वर्ल्ड चैंपियंस हैं जो 2800 क्लब में, एक तो Magnus Carlsen, Garry Kasparov, Anand और Vladimir Kramnik and Ding Liren.
India lost a home test series after 12 years to New Zealand. Which team did India lose the series against back in 2012? Bharat 12 साल बाद न्यूजीलैंड से घरेलू टेस्ट सीरीज हारा है। 2012 में भारत किस टीम से सीरीज हारा था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन माफ़ कीजिएगा ए होगा, इंग्लैंड। ठीक है, यहाँ पर ये गलत हो गया, इंग्लैंड होगा ए, ये थोड़ा मिस्टेक हो गई यहाँ पर, इसको सही कर देंगे PDF में। आपको जानना चाहिए हाल ही में न्यूजीलैंड ने भारत को हराया है सेकंड टेस्ट मैच में और 2-0 की बढ़त ले ली है, सीरीज जीत चुकी है। 3 मैच की सीरीज़ है ये, तो 2 न्यूजीलैंड ने जीत ली है, तो सीरीज़ इनके नाम हो गई है। आपको बता दें भारतीय धरती पर ये भारत की पहली होम सीरीज़ डिफीट है 2012 के बाद से। 2012 में भारत इंग्लैंड से हारा था, ठीक है। उसके बाद से फिर हम लगातार हमने 18 विक्ट्रीज़ होम सॉइल पर प्राप्त की हैं। न्यूजीलैंड के कैप्टन रहे टॉम लैथम और ये फर्स्ट कैप्टन बन गए हैं न्यूजीलैंड से जिन्होंने सीरीज़ जीती है भारत में। Which country did India defeat to win the bronze medal in the Sultan of Johor Cup 2024? Sultan Johor Cup 2024 में भारत ने किस देश को हराकर कांस्य पदक जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है, न्यूजीलैंड। देखिए भारत ने 2024 Sultan of Johor Cup junior men's hockey tournament में ब्रॉन्ज मेडल जीता है न्यूजीलैंड को हराकर। कहाँ पर खेला गया? तमन दया हॉकी स्टेडियम मलेशिया में। इस भारतीय टीम के कोच रहे PR Sreejesh. Great Britain ने गोल्ड मेडल जीता है, वहीं ऑस्ट्रेलिया ने सिल्वर मेडल जीता है। आपको जानना चाहिए ये जो सुल्तान ऑफ जोहर कप है ये एक annual international under 21 men's field hockey tournament है, मलेशिया में खेला जाता है। 8 टीम्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। What is the new award being introduced in place of the Dhyan Chand award by sports ministry? खेल मंत्रालय द्वारा ध्यानचंद पुरस्कार के स्थान पर कौन सा नया पुरस्कार शुरू किया जा रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, Arjun award life time. Sports ministry ने अनाउंस किया है कि हम Dhyanchand award for life time achievement को डिसकंटिन्यू कर रहे हैं इस साल से और एक नया अवार्ड इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, अर्जुन अवार्ड लाइफ टाइम। आपको जानना चाहिए कि जो है Dhyanchand award for life time achievement है 2002 में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है, और हर उस इंडिविजुअल को दिया जाता है जो Olympic games, Paralympic games, Asian games, Commonwealth games का हिस्सा रह चुका है और काफ़ी उम्दा परफॉर्मेंस उसने की है। 2023 में अवार्ड दिया गया था former shuttler Manjusha Kanwar, ex hockey exponent Vineet Kumar और कबड्डी प्लेयर कविता सेल्वराज को। Who has been elected as the chairman of the World Steel Association? World Steel Association के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, टीवी नरेंद्रन या फिर आप कहेंगे थाचात विश्वनाथ नरेंद्रन। देखिए global body World Steel Association, World Steel जिसे कहते हैं, इन्होंने टाटा स्टील के एमडी और सीईओ थाचात विश्वनाथ नरेंद्रन को अपना चेयरमैन नियुक्त किया है। आपको बता दें JSW group chairman Sanjan सज्जन जिंदल के बाद ये दूसरे भारतीय हैं जो वर्ल्ड स्टील के चेयरमैन नियुक्त हुए हैं। साथ ही उगुर तेलबेलोर और लियोन टोपेलियन, इनको वाइस चेयर नियुक्त किया गया है। और ये एक 17 मेंबर की एग्जीक्यूटिव कमेटी में नरेंद्रन और जिंदल और एलन मित्तल, टोपालियन और तेलबेलोर, इन सभी को जो है अपॉइंट किया गया है। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का हेडक्वार्टर ब्रसेल्स बेल्जियम में है। Who is the current Registrar General of India whose tenure has been extended until August 2026? Bharat के वर्तमान रजिस्ट्रार जनरल कौन है जिनका कार्यकाल अगस्त 2026 तक बढ़ा दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है मृत्युंजय कुमार नारायण। यूनियन कैबिनेट ने रजिस्ट्रार जनरल मृत्युंजय कुमार जनरल, जो कि सेंसस कमिश्नर भी हैं, इनका टेन्योर बढ़ा दिया है अगस्त 2026 तक। साथ ही आईपीएस ऑफिसर प्रवीण वशिष्ठ को special secretary internal security in the Ministry of Home Affairs नियुक्त किया गया है। जो सेंसस है आप सभी जानते हैं कि ये 2021 में होनी थी, लेकिन पिछले 4 सालों में 10 बार ये पोस्टपोन हो चुकी है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस बार जो बजट लाए हैं करंट फिस्कल के, इसमें सेंसस का जो एलोकेशन है वो भी घटा दिया है। 2021 में 3676 करोड़ रखा था और इस बार 1564 करोड़ से कर दिया है। Who has been reappointed as the managing director and chief executive officer of Axis Bank? Axis Bank के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे पुनः नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है अमिताभ चौधरी। देखिए, एक्सिस बैंक ने अमिताभ चौधरी को अपना managing director and chief executive officer reappoint किया है अगले 3 सालों के लिए। 1 जनवरी 2025 से इनका एक कार्यकाल स्टार्ट होगा। ठीक है, दिसंबर 31 2027 तक इनका कार्यकाल रहने वाला है। चौधरी आपको बता दें एक्सिस बैंक के लीडरशिप में आए थे 2019 में। इससे पहले 9 ईयर इन्होंने HDFC life में बिताए थे। Which city won the city with the best public transport system award at the 17th Urban Mobility India Conference and Exhibition 2024? 17वें urban mobility India सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 में किस शहर ने सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वाला शहर पुरस्कार जीता? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है भुवनेश्वर। आपको जानना चाहिए कि 17th Urban Mobility India Conference and Exhibition 2024 जो कि गांधीनगर गुजरात में हुआ, यहाँ पर भुवनेश्वर उड़ीसा ने city with the best public transport system award जीता है। ये जो कॉन्फ्रेंस एंड एग्जीबिशन है इसका थीम रहा standardization and optimization of urban transport solutions. और भी कैटेगरीज में अवार्ड दिए गए हैं, जैसे city with the most sustainable transport system Kochi, city with the best non motorized transport system Srinagar, city with the best safety and security system and record Gandhinagar, city with the best intelligent transport system Surat, city with the most innovative financing mechanism Jammu, city with the best record of public involvement in transport Bengaluru, metro rail with the best multimodal integration Bengaluru, metro rail with the best passenger services and satisfaction Mumbai.
According to the RBI's latest census, which country is the largest source of FDI in India? RBI की नवीनतम सेंसस के अनुसार भारत में FDI का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा देश है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, यूनाइटेड स्टेट्स। देखिए, United States largest source of FDI है भारत में, इसके बाद फिर मॉरिशस आता है, फिर सिंगापुर आता है, फिर यूनाइटेड किंगडम आता है। ऐसा कहा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एनुअल सेंसस ने। तो 41,653 एंटिटीज़ जिन्होंने इस लेटेस्ट सेंसस में रिस्पॉन्ड किया है, उनमें से 37,407 ने रिपोर्ट किया है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमने किया है या फिर ओवरसीज डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमने किया है, ठीक है, मार्च 2024 के लिए। ऐसा census on foreign liabilities and assets of Indian direct investment entities for 2023-2024 में बताया गया है। नॉन फाइनेंशियल कंपनीज लगभग 90% शेयर रखती हैं FDI equity at face value में। 2023-24 में total sales and purchases of foreign subsidiaries in India ये इंक्रीज हुई है 13.2% से बढ़ 2%। और जो मतलब सेल्स जो हुई ना, सेल्स तो 13.2% बढ़ी है और परचेज 10.6% बढ़ी है रुपी टर्म्स में। Which company collaborates with NEST to launch the Future Engineer Program for tribal students? आदिवासी छात्रों के लिए फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम लॉन्च करने के लिए कौन सी कंपनी नेस्ट के साथ सहयोग कर रही है? सही आंसर ऑप्शन सी है, अमेजॉन। देखिए, National Education Society for Tribal Students यानी कि नेस्ट, इन्होंने थर्ड फेज लॉन्च किया है अमेजॉन फ्यूचर इंजीनियरिंग प्रोग्राम का, लगभग 50 एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स में, आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना एंड त्रिपुरा में। जो थर्ड फेज है इसमें blockchain, artificial intelligence, coding block program, AI session से सभी लिए गए हैं। आपको जाना चाहिए अमेजॉन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम ये 2 साल से चल रहा है। लगभग 7,000 स्टूडेंट्स जो कि 6 से 8 ग्रेड के बीच में आते हैं उनको इसमें एनरोल किया गया है और अलग अलग तरह की कंप्यूटर साइंस, ब्लॉक प्रोग्रामिंग ये सभी इसमें सिखाई गई है। What is the allocated budget for the Samarth scheme extension for fiscal year 2024-25 and 25-26? वित्त वर्ष 2024-25 और 2025-26 के लिए समर्थ योजना विस्तार के लिए आवंटित बजट क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है, 495 करोड़ रुपए। देखिए, समर्थ स्कीम को एक्सटेंड कर दिया गया है 2 साल के लिए, 2024-25 से 2025-26 तक के लिए। बजट रखा गया है 495 करोड़ रुपए और 3 लाख पर्सन्स को ट्रेन किया जाएगा टेक्सटाइल रिलेटेड स्किल्स में। समर्थ का मतलब है scheme for capacity building in textile sector, ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल की स्कीम है, ये आप याद रखिएगा। Scheme aims to encourage and support the industry in creating jobs in the organized textile related sectors, covering the entire value chain of textiles excluding spinning and weaving. The training program and curriculum have been rationalized to meet the evolving technological and market needs. Which wildlife sanctuary in Arunachal Pradesh has been designated as an eco-sensitive zone along with Namdapha National Park? Arunachal Pradesh में किस वन्यजीव अभ्यारण्य को नामदापा राष्ट्रीय उद्यान के साथ पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, Kamlang wildlife sanctuary.
Namdapha national park और tiger reserve and Kamlang wild life sanctuary and tiger reserve दोनों ही अरुणाचल प्रदेश में है। इन्हों एक इको सेंसिटिव जोन्स डेजिग्नेट किया गया है minister of environment forest and climate change के द्वारा। और आपको बता दें ये चांगलांग और लोहित डिस्ट्रिक्ट में आते हैं और इसी के साथ इनका जो कंजर्वेशन एफर्ट है वो बढ़ जाएगा, इनको इको सेंसिटिव जोन का दर्जा दिया गया है। देखिए जो national wild life action plan है 2012-2016 ministry of environment forest and climate change का, इसमें भी कहा गया है कि स्टेट गवर्नमेंट भी डिक्लेयर कर सकती है जो नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के 10 किलोमीटर की रेडियस में जो भी पूरा एरिया आता है उसे इको सेंसिटिव जोन आप डिक्लेयर कर सकते हैं। Which company became the first to receive a BATF यानी कि book keeping, accounting, taxation and financial crime compliance licence at GIFT IFSC? GIFT IFSC में BATF licence प्राप्त करने वाली पहली कंपनी कौन सी बनी? सही आंसर ऑप्शन सी है इनकॉप ग्लोबल। देखिए इनकॉप ग्लोबल जो कि एक प्रोवाइडर है कॉर्पोरेट सॉल्यूशन प्रोफेशनल सर्विसेज की अक्रॉस एशिया पैसिफिक, ये फर्स्ट फर्म बन गई है गिफ्ट सिटी IFSC में जिसने BATF book keeping, accounting, taxation and financial crime compliance licence प्राप्त किया है। Under the IFSC regulation 2024 this licence authorises Incorp Global to offer BATF services to businesses beyond the BFSI sector. जो BATF regulation से ये इशूड किए गए जब सेंट्रल ने नोटिफिकेशन जारी किया था 18 जनवरी 2024 को, और इनको फाइनेंशियल सर्विसेज की कैटेगरी में रखा गया है under section 3 of the IFSCA act 2019। As per NCPCR data, which state has the highest number of vulnerable children at risk of child marriage? NCPCR data के अनुसार किस राज्य में बाल विवाह की श्रेणी वाले बच्चों की संख्या सबसे अधिक है? सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश। देखिए एक स्टडी की गई है, उसमें जो चिल्ड्रन हैं ऐसे जो जिनकी चाइल्ड मैरिज होने का रिस्क है या फिर हो सकती है, ठीक है, ऐसे बच्चों की स्टडी की गई है National Commission for Protection of Child Rights NCPR के द्वारा। इसमें बताया गया है कि लगभग 11.5 lakh children across 27 states and 7 unit ऐसे हैं जो वल्नरेबल यानी कि जिनकी चाइल्ड मैरिज हो सकती है, ठीक है। इन चिल्ड्रन में मोस्टली गर्ल्स हैं, स्कूल ड्रॉप आउट्स हैं या फिर इरेगुलर या फिर एबसेंट हैं स्कूल से काफ़ी लंबे समय से, तो इनकी शादी होने का रिस्क है। इस मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है जहाँ पर 5 लाख इस तरह के वल्नरेबल चिल्ड्रन हैं। उसके बाद फिर आसाम, फिर Madhya Pradesh. Union territories of Lakshadweep and Andaman and Nicobar, यहाँ पर कोई भी वल्नरेबल चिल्ड्रन नहीं पाया गया है। How many Indian schools were named winners in the world's best school prizes 2024? विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्कूल पुरस्कार 2024 में कितने भारतीय स्कूलों को विजेता नामित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है 3।
देखिए 3 स्कूल्स जो कि दिल्ली, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु से आते हैं, इन्हें वर्ल्ड्स बेस्ट स्कूल प्राइज 2024 का विनर घोषित किया गया है और इन तीनों को ही अलग अलग 10,000 US dollar each प्राप्त होंगे। इन तीन स्कूल में रेयान इंटरनेशनल स्कूल जो कि दिल्ली में है, CM rice school जो कि विनोबा मध्य प्रदेश के रतलाम में है, कालवी इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल जो कि तमिलनाडु के मदुरई में है आती है। ग्लोबली अगर हम बात करें तो world's best school prize for community collaboration ये दिया गया है कॉलेजियो मारिया डी गुआदलुपे जो कि अर्जेंटीना में है। इसी तरह से ये एक इंस्टीट्यूट ऑफ गैलीलियो कोस्टा स्क्रैम्बोन ये इटली में है, इसको भी सपोर्टिंग हेल्थी लाइफ 2024 अवार्ड दिया गया है। First Ukrainian school in Poland by the Incredible Ukraine Foundation, इन्हें ओवरकमिंग एडवर्सिटी कैटेगरी में प्राइज दिया गया है। According to World Energy Outlook 2024, India is expected to become the world's third largest economy by which year? World Energy Outlook 2024 के अनुसार भारत किस वर्ष तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की उम्मीद है? सही आंसर ऑप्शन बी है 2028। देखिए World Energy Outlook 2024 International Energy Agency द्वारा लॉन्च कर दिया गया है और इसमें बताया गया 2030 तक जो रिन्यूएबल एनर्जी है ये डोमिनेंट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बन जाएगी बजाय कोल, ऑयल और गैस की। इंडिया की भी ग्रोइंग डिमांड है इलेक्ट्रिसिटी की और भारत को नेट जीरो एमिशन भी प्राप्त करना है 2070 तक। और भारत वर्ल्ड का third largest oil consuming and importing nation है और Bharat fastest growing major economy रहा है 2023 में 7.8% ग्रोथ रेट के साथ और ये वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा 2028 तक। पॉपुलेशन के मामले में हमने 2023 में चाइना को पीछे छोड़ दिया है। अगर हम इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की बात करें, 1974 में इसकी स्थापना हुई थी Organisation for Economic Cooperation Development OECD के मेंबर्स द्वारा। हेडक्वार्टर इसका पेरिस फ्रांस में है। टू the point question उनके आंसर देख लेते हैं। When is the International Animation Day celebrated? 28 October. What was the theme for 16th BRICS Summit held in Kazan, Russia? Answer is strengthening multilateralism for fair global development and security. ISRO is planning to build an indigenous space station. What is it called? Answer is Bharatiya Antariksh Station. National Mission for Manuscripts was established in which year? Answer is 2003. The government has recently revised the loan limit of Pradhan Mantri Mudra Yojana. What is the new limit? Answer is 20 lakh rupees. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए टू the point questions देख लेते हैं, इनको आपको अभी आंसर करना है। When is the Police Commemoration Week commemorated? When is the International Day of Care and Support observed? Who inaugurated 21st Biennial Convention of Krishna Guru International Spiritual Youth Society? Unique Land Parcel Identification Number or Bhu Aadhaar is a this digit alphanumerical code. Prime Minister Narendra Modi and Chinese President Xi Jinping held their first bilateral meeting in nearly 5 years during which summit? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आपको आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की आप कोशिश किया कीजिए।
आपको बता दें विजेता बैच जो कि बैंकिंग अवेयरनेस स्पेशल बैच है, ये हमारा कंप्लीट अवेलेबल है current affairs funda ऐप पर। टोटल 30 वीडियो लेक्चर्स और 30 PDF हमने आपको इसको प्रोवाइड कराई हैं, जिसमें कंप्लीट बैंकिंग अवेयरनेस है, इंडियन इकोनॉमी के की कंसेप्ट्स भी हैं और इंश्योरेंस का चैप्टर भी इंक्लूड है। तो न केवल बैंकिंग एस्पिरेंट्स बल्कि एसएससी रेलवे वालों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण बैच है। और बैंकिंग में मेंस एग्जाम में तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा ही, लेकिन अगर आप इंटरव्यू तक भी पहुंच जाते हैं तब भी आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। केवल 399 की कॉस्ट में एक साल की वैलिडिटी के साथ ये आपको कोर्स मिलता है। और डेमो लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो current affairs funda ऐप पर अवेलेबल है। स्टार्टिंग के 2 लेक्चर्स हमने डेमो लेक्चर्स के तौर पर दिए हुए हैं, उन्हें आप देख सकते हैं ताकि आपको आइडिया हो जाए किस तरह कंटेंट हमने इसमें प्रोवाइड कराया है। तो ये हमारे current affairs funda ऐप पर आपको मिल जाएगा बैच। यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda का 1 ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें इस 1 ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितने भी हमारा PDF content है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप current affairs funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, banking, SSC, railway, state, PCS, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या current affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF content काफ़ी यूज़फुल है। इसमें आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड करा रहे हैं, तो एक बार अगर आपने हमारे current affairs पढ़ लिए, उनके बाद इन क्विज़ को अटैम्प्ट किया तो यकीन मानिए आपका current affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम में। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। ये कोई भी जानकारी चाहते हैं हमारे किसी भी कोर्स संबंधित तो हमारा कस्टमर केयर नंबर है 8448169188। इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर कॉल करके भी जानकारी प्राप्त आप कर सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज में आप सभी के डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.